हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत दिनों बाद ये वीडियो शूट कर रही हूँ। शायद कई महीने बीत गए हैं। इसके पीछे घर की कुछ परेशानियाँ थीं, किसी वजह से मेरा वीडियो शूट नहीं हो पा रहा था। तो आज मैंने सोचा कि पकौड़े बनाएं। ठंडी के दिन में पकौड़े बहुत ही अच्छे लगते हैं, चाहे वो किसी भी चीज़ के पकौड़े हों। तो आज मैंने प्याज का पकौड़ा बनाने का सोचा है, जिसके लिए मैंने प्याज को छील लिया है और छील के पानी से साफ़ कर लिया है। उसके बाद मैं ये कटिंग कर ले रही हूँ। चॉपिंग बोर्ड पे काटने से और जल्दी कटता है, लेकिन अभी मेरा चॉपिंग बोर्ड ख़राब हो चुका है, मुझे दूसरा लेना पड़ेगा, इसीलिए मैं हाथ से कट कर रही हूँ। तो हाथ से कट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब ये प्याज कटने के बाद मैं इसमें दो हरी मिर्चें काट ले रही हूँ। हरी मिर्चें तो मैं डालूँगी ही, थोड़ी सी लाल मिर्च भी मैं डालूँगी। ये सारे प्याज कट चुके हैं। अब इसमें ये बेसन डाल दिया है मैंने। बेसन प्याज के अकॉर्डिंग ही डालना है। अगर आपको लगता है कि कम है तो और बेसन डाल लें। उसके बाद इसमें थोड़ी सी धनिया, पिसी हुई धनिया, थोड़ी हल्दी और ये लाल मिर्च पाउडर। अगर बच्चों को देना है तो आप लाल मिर्च या हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं। और ये मैंने स्वाद के अनुसार नमक लिया है। इन सबको डालने के बाद मैं ये थोड़ी सी धनिया की पत्ती रखी थी, इसको भी मैंने डाल दिया है। धनिया की पत्ती डालने से पकौड़े में और अच्छा टेस्ट आएगा। और सबको डालने के बाद मैं अपने हाथों से मिक्स कर ले रही हूँ, ताकि सारे प्याज आपस में जो चिपके हुए हैं वो अलग हो जाएं और बेसन और मसाले एक दूसरे से मिक्स हो जाएं। पकौड़े ठंडी के दिनों में बहुत अच्छे लगते हैं। वैसे तो बरसात में भी खाने का मन करता है। पकौड़ों को खाने से कभी भी जी भरता ही नहीं है। तो इस तरह से अपने हाथों से धीरे-धीरे मिक्स करते जाएंगे तो जो नमक है ना और प्याज है वो सब पानी छोड़ेगा। और अगर लगता है कि फिर भी टाइट है तो हल्का सा पानी का छींटा दे दें। ये देखिए मैंने ये पूरा तैयार कर लिया है हाथों से मिक्स करके, और ये बैटर तैयार हो गया है पकौड़े का।
अब मैं इसके पकौड़े बनाऊंगी। पकौड़े बनाने के लिए मैंने पहले से गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी थी और तेल डाल दिया था। तेल गरम हो चुका है। तेल का ध्यान ये रखना है कि तेल ज़्यादा ठंडे ना हो, नहीं तो आपके पकौड़े ज़्यादा तेल ऑब्ज़र्व करेंगे, और ना ज़्यादा बहुत गर्म हो, नहीं तो ऊपर से पकौड़े जल जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो तेल मीडियम ही रखें कि तेल उतना गर्म हो तभी उसमें पकौड़े डालें। तो इस तरह से पकौड़ों को डालने के बाद उलटते पलटते हुए मीडियम आंच पे सुनहरा होने तक पकौड़े मैं तल ले रही हूँ। प्याज में आलू भी मिक्स करके पकौड़े बनाए जाते हैं, लेकिन मैंने आज केवल प्याज के ही पकौड़े बनाए हैं। कभी-कभी समझ में नहीं आता ना नाश्ते में क्या बनाएं, तो कुछ अलग तरह का बनाने का मन करता है। ये देखिए पकौड़े तल चुके हैं और अब मैं इसको निकाल ले रही हूँ। और इसी तरह से बाकी के भी पकौड़े निकाल लिया है मैंने। मैंने पकौड़ों को टोमेटो सॉस के साथ सर्व किया है, लेकिन हरी धनिया की चटनी के साथ ये और भी टेस्टी लगेंगे। तो आप भी इसी तरह से पकौड़े बनाइए, बहुत ही टेस्टी पकौड़े बने हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा। आगे भी मैं वीडियो बनाती रहूँगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।